जय हिंद, मैं Navin Kumar Singh. अब बेरोजगारी का जो आलम है आप समझ सकते हैं कि अभी जो भी स्टूडेंट रेलवे की तैयारी करते हों, बिहार एसएससी की तैयारी करते हों, bihar police या दरोगा की तैयारी करते हों, कितना स्ट्रगल आप कर रहे हैं एक पोस्ट के लिए, आपसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता है, क्योंकि vacancy सीमित होती है और फॉर्म भरने वाले बच्चों की संख्या बहुत ही ज़्यादा होती है। और vacancy भी, गवर्नमेंट vacancy कितनी आती है आपको अच्छे से पता है। रेलवे की बात करें तो जहां रेलवे में पचास हज़ार साठ हज़ार प्लस vacancy आती थी, छः साल के बाद दी गई मात्र छप्पन सौ छियानवे vacancy. हर डिपार्टमेंट की लगभग यही स्थिति है। इसी बीच में अभी आप देख रहे हैं कि Bihar beltron data entry operator भर्ती परीक्षा 2024, एक समझिए कि आशा की एक किरण आपको दिखाई दे सकती है इसके माध्यम से, क्योंकि Bihar beltron beltron के बारे में हो सकता है आप जानते भी हो, हो सकता है कि आप नहीं भी जानते हो। मोटा मोटी ये समझिए कि ये Bihar beltron ये सेमी गवर्नमेंट एजेंसी टाइप का है, सेमी गवर्नमेंट, 100% गवर्नमेंट का नहीं, सेमी गवर्नमेंट इसको बोल सकते हैं। और सबसे बड़ी बात यह है कि चार साल पाँच साल पर इसकी vacancy आती है और इसकी एग्जैक्ट संख्या डायरेक्ट तो नहीं दिखाती है, लेकिन अगर इसका इसको अगर आप क्वालिफाई करते हैं, साठ मार्क्स का एग्जाम होता है और साठों क्वेश्चन कंप्यूटर से ही पूछा जाता है और 50 परसेंट मार्क्स में आपको पास समझा जाता है, यानी 30 मार्क्स से अधिक है तो आप पास हो जाएंगे। बशर्ते इसमें कंडीशन ये है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों का टाइपिंग का ज्ञान होना चाहिए और हिंदी टाइपिंग के आधार पर आपका मेरिट बनता है और चार से पाँच महीने के बाद इसका एग्जाम होना है। कहने का ये मतलब है कि आप ऐसे समझ सकते हैं कि तीन साल के लिए शुरू में इसकी बहाली होती है संविदा पर, लेकिन अभी तक का रिकॉर्ड रहा है कि आज तक कभी भी ये अपने कैंडिडेट को, यानी जो बहाली हुआ कि कभी हटाए नहीं है, क्योंकि इतना हाईली डिमांडेड है कि इसको हटाना आ, आ, हटाया ही नहीं आज तक गया है, हटाया ही नहीं जाता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा इसका डिमांड है। बिहार सरकार के अलग अलग डिपार्टमेंट में डाटा एंट्री ऑपरेटर का और भी इस टाइप के अन्य जो पोस्ट होते हैं उस पर यहाँ से बहाली लेकर के वहाँ भेजा जाता है। तो आप समझ सकते हैं कि क्या इंपॉर्टेंस है। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें हम बेसिक पे स्केल पे स्केल जो होता है वो भी हम इसमें लास्ट में लगाए हुए हैं, कई अलग अलग स्लाइड में ये बटा हुआ है। और पच्चीस हजार पाँच सौ इसका पेमेंट है पर मंथ, पच्चीस हजार पाँच सौ, और एनुअली आपका टेन परसेंट इंक्रीजमेंट है। तो आप समझ सकते हैं कि अगर ड्राइवर भी आप ज्वाइन करेंगे या टेक्नीशियन ज्वाइन करेंगे, इनिशियली आपको कितना मिलेगा। तो जहां उतना जद्दोजहद उधर कर रहे हैं तो ठीक है, प्रायोरिटी हमारा रहेगा गवर्नमेंट जॉब के लिए, हंड्रेड परसेंट गवर्नमेंट जॉब के लिए, लेकिन साइड से अपना रास्ता आपको मजबूत करके चलना पड़ेगा जिस तरह की अभी परिस्थिति बनी हुई है। और ऐसा करते हैं तो बहुत ज़्यादा कष्ट फील आप नहीं करेंगे। एक जॉब आपके हाथ में हो सकता है अगर थोड़ा सा अलग से आप मेहनत करते हैं तो। अभी आप अगर बिहार एसएससी का फॉर्म भरे होंगे तो एक साल का इसमें इस vacancy में कंप्यूटर का सर्टिफिकेट खोजता है, तो निश्चित रूप से उसके लिए आप एक साल का कंप्यूटर का सर्टिफिकेट बनवाए होंगे, वो सर्टिफिकेट यहाँ कम कर जाएगा। अगर आप इंग्लिश में टाइपिंग ऑलरेडी जान रहे होंगे तो चार महीना साढ़े चार महीना लगेगा और हिंदी टाइपिंग तब तक आराम से आप सीख सकते हैं। आधा से एक घंटा का टाइम आपको डेली देना है। चार महीने बाद तो इसका एग्जाम ही होगा और एग्जाम के सेम डे में आपका टाइपिंग टेस्ट भी हो जाता है। फर्स्ट सिटिंग में एग्जाम हुआ, अगर क्वालिफाई किए उसी दिन आपका टाइपिंग टेस्ट भी हो जा हो जाएगा। तो आप समझ सकते हैं चार साढ़े चार महीना में टाइपिंग स्पीड आप मेंटेन कर सकते हैं। अगर इंग्लिश जान रहे हैं तो हिंदी में कर सकते हैं और अगर हिंदी जान रहे हैं तो इंग्लिश इस बीच में कर लेंगे, और नहीं तो दोनों भी कर सकते हैं, बहुत बड़ी बात नहीं है। तो इसमें कई स्लाइड में ये आ, हमारा बटा हुआ है जिसमें कि पूरी जानकारी शुरू से लेकर के अंत तक दिया हुआ है और इसमें कंप्यूटर से रिलेटेड सिलेबस क्या है उसकी भी चर्चा हम कर दिए हैं। सुजय सर मेरे साथ में है, इंजीनियर सुजय सर, और कंप्यूटर एक्सपर्ट भी हैं। ये आपको टोटल सिलेबस का डिटेल व्याख्या करेंगे और फॉर्म भरने के एलिजिबिलिटी के बारे में भी डिटेल व्याख्या करेंगे और इसमें कौन कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगना है उसके बारे में भी डिटेल बताएंगे। और ये बा, एक बात और आपको याद रखना है कि इसमें एडिट का ऑप्शन आपको नहीं दिया जाएगा, इसलिए जब भी आप फॉर्म भरें पूरी तरीके से सावधानी पूर्वक फॉर्म भरना चाहिए आपको। और इसका एक बैच भी platform के द्वारा platform by navin kumar singh app पर, प्ले स्टोर से आप डाउनलोड करेंगे, platform by navin kumar singh app पर इसका बैच भी 27 तारीख से आ रहा है। पहले तीन दिन चार दिन हम डेमो दे देंगे, अगर अच्छा लगेगा तो आपको क, उसको कंटिन्यू करना है। और मात्र ऑनलाइन में चार सौ निन्यानवे रुपया मात्र इसका फी है, एग्जाम तक ये बैच चलेगा। और ये बैच आपका ऑफलाइन मोड में भी चलेगा, जिसके बारे में सर आपको डिटेल बता देंगे। ऑफलाइन में नौ सौ निन्यानवे फी है, ऑनलाइन में मात्र चार सौ निन्यानवे फी है। तो आपको देख लेना है। आ, इसका लाभ अगर चाहते हैं आप तो हंड्रेड परसेंट उठा सकते हैं और गारंटी है कि जितना हम पढ़ा देंगे आप हंड्रेड परसेंट क्वालिफाई करेंगे, बशर्ते कि टाइपिंग का ज्ञान आपको कैसे लेना है, कैसे टाइपिंग सीखना है, ये आपकी जवाबदेही है। तो हम चाहते हैं कि सुजय सर इसके बारे में पूरा डिटेल एक एक चीज अच्छे से समझा करके कर देंगे। थोड़ा टाइम जरूर लगेगा, वीडियो लंबा हो सकता है, लेकिन आप लास्ट तक जरूर देखिएगा इसको। धन्यवाद।
Thank you sir.
चलिए नमस्कार दोस्तों, देखिए आज का ये वीडियो जो है ये उन सभी के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है जो चाहते हैं कि अभी किसी भी तरह से हमारा एक जॉब लग जाए, हमारे पास एक जॉब हो, उन सभी लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। सबसे पहली बात, ये मैटर नहीं करता है कि आप कंप्यूटर जानते हैं कि नहीं जानते हैं, आप टाइपिंग जानते हैं कि नहीं जानते हैं, इससे कोई मैटर नहीं है। अगर आपके मन में ये इच्छा है कि आने वाले तीन चार महीने में हमारे पास एक जॉब हो, तो आप इस वीडियो को देखिए, इस इस ड्यूरेशन में आप सब कुछ कंप्लीट कर पाएंगे। समझ गए बातों को? जैसे जैसे हम बताएंगे वैसे वैसे आपको सब कुछ को ध्यान से सुनना है और उसी प्रोसेस से आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले इसमें क्या है कि आपका रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है, आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं इसका, और हम आपको एक एक चीज आगे चल के समझा देते हैं, ध्यान से देखिए। देखिए सबसे पहला बात क्या है इसका कि इसमें आपको टेन प्लस टू क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है, आने की अगर आप ट्वेल्थ पास है तो इसको भर सकते हैं। भरने के साथ साथ अभी तक आप टाइपिंग सीख लिए तो ठीक है, और नहीं सीखे हैं तो अभी से भी आप प्रयास करिएगा तो सीख लीजिएगा, क्योंकि टाइपिंग बहुत ज़्यादा हाई फाई नहीं मांगता है जैसे दूसरा ऑर्गेनाइजेशन में मांगता है। यहाँ इंग्लिश जो है कितना है तो तीस वर्ड है पर मिनट, और हिंदी कितना है तो आपका पच्चीस है। और टेन प्लस टू का आपके पास क्वालिफिकेशन होना चाहिए, और एक ईयर का, एक आपका ईयर का क्या होना चाहिए तो आपका कंप्यूटर आपका सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो हम आगे आपको पूरा डिटेल बताएंगे। देखिए, और इसमें उम्र सीमा जो है आपका साठ साल तक है, अठारह साल से साठ साठ साल तक है, तो आपको उसके लिए कोई भी टेंशन लेने की जरूरत है ही नहीं। समझ गए बातों को? और यहाँ इससे आगे देखिए आप, जो आपका रजिस्ट्रेशन है बीस तारीख से आपका स्टार्ट हो गया है, समझ गए बातों को। और ये आपका आगे कब तक, तो आपका पंद्रह मतलब पंद्रह तीन तक, यानी कि पंद्रह मार्च तक जो है आपका चलेगा। लेकिन आपको पहले ही कर लेना है, क्योंकि बाद में अगर सर्वर उर्वर इश्यू हो जाता है तो आपका प्रॉब्लम हो सकता है इसके साथ। देखिए आगे आपका क्या है कि इसमें आपका एग्जाम एक होगा, एक आपका एग्जाम होगा, समझ गए बातों को। और इसमें और कोई भी सब्जेक्ट नहीं रहेगा, जैसे कि आपका मैथ, रीजनिंग, साइंस तो कुछ भी नहीं रहेगा। ओनली आपका सिक्सटी क्वेश्चन जो होगा वो किसका होगा, तो आपका कंप्यूटर का होगा। और जैसे हम आपको कंप्यूटर पढ़ाएंगे आप पढ़ लीजिएगा तो हंड्रेड परसेंट आप क्वालिफाई कर जाइएगा। लेकिन मैटर ये है कि आपको ध्यान से पढ़ना पड़ेगा, समझ गए बातों को।
और इसमें कितना आपको बस 50% अंक ला करके आपको क्वालिफाई कर जाइएगा। मतलब इसमें अगर 60 प्रश्न अगर पूछेगा, इसके लिए ड्यूरेशन आपका वन आवर का होगा, समझ गए बातों को। और इसमें कोई भी नो नेगेटिव, कोई नेगेटिव मार्किंग भी नहीं है, तो आप बहुत इजीली क्वालिफाई कर जाइएगा। कैसे कैसे वेटेज रहता है सिलेबस का वो सब अभी हम आगे बताएंगे, बस आप बने रहिए मेरे साथ। यहाँ क्या देखिए आप कि 60 आपका क्वेश्चन होगा, एक आपका एग्जाम होगा और इसमें आपका एक क्वेश्चन जो होगा कितना, तो आपका एक मार्क्स का आपका होगा। समझ गए बातों को। तो बस इतना बात पे ध्यान रखना कि आपको 30 क्वेश्चन किसी भी तरह से सही करना है, जिसमें कोई भी नेगेटिव मार्किंग आपका नहीं है। आगे देखिए, आगे आपका क्या करें, इसे आगे देखिए, देखिए इसे आगे वही सब बातें लिखा गया जो हम आपको बताए हैं। यहाँ देखिए ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए कि आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, समझ गए बातों को। और इसमें एमसीक्यू आपका प्रश्न आएगा, ठीक है, और 60 आपका प्रश्न होगा, 50% अंक आपका लाना है इसमें, मतलब आपको 30 क्वेश्चन को सही करना है, कोई भी आपका नेगेटिव मार्किंग नहीं है, इस बात को आप ध्यान मतलब, अ, लेकर के चलिए। इसमें जो आपका अंग्रेजी का जो टाइपिंग है ये 30 वर्ड आपका पर मिनट होना चाहिए और हिंदी का जो है 25 वर्ड पर मिनट। और ये आप चाहिएगा तो आने वाला जो 3-4 महीना इसमें बड़े आसानी से सीख सकते हैं, क्योंकि इसमें आपको लगभग लगभग 3 से 4 महीना आपको टाइम जो है क्या होगा आपको मिल जाएगा प्रिपरेशन करने के लिए। तो इस ड्यूरेशन आप कंप्यूटर भी सीख लीजिएगा और टाइपिंग भी सीख लीजिएगा और आने वाले टाइम में आपके पास एक जॉब भी होगा, फिर साथ साथ आप दूसरा भी एग्जाम का तैयारी कर भी सकते हैं। समझ गए बातों को। चलिए आगे आइए, इसे आगे डिस्कस करते हैं। देखिए आगे आपको जैसे कि क्या-क्या चीज का जरूरत है फॉर्म भरने के लिए, तो जनरली ये सब कुछ आपके पास होता ही है। समझ गए बातों को। क्या चाहिए तो देखिए टेंथ का आपका क्या चाहिए, तो मार्कशीट चाहिए, और क्या चाहिए आपको तो सर्टिफिकेट चाहिए, और ट्वेल्थ का भी मार्कशीट और सर्टिफिकेट। ट्वेल्थ पास बोल रखा है, इसके मतलब आपके पास टेंथ तो होगा ही होगा, इसमें कोई सोचने की बात ही नहीं। अगला आपका क्या है कि क्रीमी लेयर आपका प्रमाण पत्र होना चाहिए, निवास होना चाहिए, ठीक है। और आपका जब फॉर्म भरिएगा तो वहां पे आपका आने की साइन और फोटो का जरूरत होगा। समझ गए बातों को। तो ये सब चीजें आपको फॉर्म भरने के लिए जरूरत। आगे बढ़े, चलिए देखिए अगला आप देखिए जो सबसे मेन बात होता है कि सर हम जॉब करेंगे तो हमको मिलेगा क्या, तो आपको मिलेगा ऐसा स्लिप एक, कब से, ज्वाइनिंग के एक महीने बाद से। और ये देख लीजिए यहाँ पे लिखा है आपका कितना, पच्चीस हजार। तो ये आपका फाइनल सैलरी जो बनता है आपका पच्चीस हजार बन जाता है। और इसमें टेन प्रतिशत का आपका क्या है, इंक्रीमेंट है, आपका टेन प्रतिशत का इंक्रीमेंट है एवरी ईयर। तो एक अच्छा सा आपको इंक्रीमेंट भी देखने के लिए मिलेगा।
ये कहने के लिए जॉब सिर्फ टेम्पररी है, इसमें से किसी को जनरली नहीं हटाया जाता है, क्योंकि मैन पावर का बहुत ज़रूरत है ऑर्गेनाइजेशन में। एक बार ज्वाइन कर जाते हैं, जब तक आप खुद से नहीं हटिएगा, कोई आपको बड़ा जॉब नहीं लेगा, तब तक जनरली आपको कोई नहीं हटाएगा संस्था से। समझ गए बातों को। और अभी मतलब अगर बाहर में आप जॉब करते तो पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार मिलता है, लेकिन उसमें चले जाइएगा तो देख रहे कितना अच्छा आपको सैलरी मिलेगा। और बड़ा ईजी सिलेबस है, बस साठ क्वेश्चन में से आपको तीस ही मार्क्स आपको लाना है, समझ गए, तीस मार्क्स सही करना है, वो भी सिंपल एक आपका सिर्फ कंप्यूटर, समझ गए बातों को। और पूरा का पूरा हम आपको बेहतरीन ढंग से पढ़ा देंगे। मतलब ऐसे आप पहले डेमो क्लास अटेम्प्ट करिए ना, कहने की क्या जरूरत है, फिर आपको खुद ही पता लग जाएगा कि मैं कैसा पढ़ाऊंगा, आपको कैसा कंटेंट मिलेगा, कैसे आप तैयारी करिए, जब आपको लगेगा कि हम तीस नंबर ला सकते कि नहीं, आप मैक्सिमम से मैक्सिमम ला सकते हैं इसमें क्वालिफाई करने का, तो बात ही छोड़ दीजिए। देखिए ये अपना बैच है, ठीक है, जो कि आपको एप्लीकेशन पे मिल जाएगा और मात्र इसका फीस कितना, तो 499 रखा गया, वहां विजिट कर लीजिएगा, आपको पता चल जाएगा। यहाँ जाइएगा तो पहले आपको डेमो क्लास कई सारा मिल जाएगा, आप देख लीजिएगा। हम एक बार आपको सिलेबस भी दिखा देते हैं कि कैसे सिलेबस है आपका और हम लोग का रणनीति क्या रहेगा पढ़ने के दौरान। इसमें टोटल आपका कितना, दस गो आपका टॉपिक है। कितना टॉपिक है, दस गो। वो दस गो टॉपिक कौन है, तो एक आपका बेसिक कंप्यूटर है, दूसरा आपका क्या है, ऑपरेटिंग सिस्टम है, तीसरा आपका क्या है, वर्ड प्रोसेसिंग, चौथा आपका डॉक्यूमेंट का फॉर्मेंटेशन। तो देखिए इसमें सबसे ज्यादा जो वेटेज रहता है किसका, एमएस आपका किसका, ऑफिस का। एमएस ऑफिस का सबसे ज्यादा आपका वेटेज रहता है मेरे भाई। लेकिन इसमें तीन चीजें आता है, एक तो आपका क्या आ जाएगा, एमएस आपका आने की वर्ड, दूसरा आपका क्या, तो एमएस आपका एक्सेल आ जाएगा, और तीसरा आपका क्या, तो आपका पीपीटी कैसे बनाते हैं, मतलब प्रेजेंटेशन, ये आपका आ जाएगा। लेकिन सर इसमें सिलेबस दस गो टॉपिक दे दिया तो सबका वेटेज बराबर है क्या? बिल्कुल सबका वेटेज बराबर नहीं है। ये हमें कैसे पता चला, तो जब प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन देखिएगा तो आपको पता चल जाएगा। तो इसमें सबसे ज्यादा वेटेज किसको देना है, तो जो सबसे ज्यादा एग्जाम में आता है। तो देखिए एमएस ऑफिस जो है आपका अकेले जो है लगभग लगभग चालीस नंबर कवर करता है। तो इस एमएस ऑफिस में क्या क्या आएगा सर, तो इसमें तीन चीजें आएगा, एक आपका एमएस वर्ड आएगा, दूसरा आपका एमएस एक्सेल आएगा, तीसरा आपका क्या आएगा, पावर पॉइंट आ जाएगा। अब देखिए इसमें से इस तीनों में भी सबसे ज्यादा वेटेज किसका है सर, तो एमएस एक्सेल का। ऐसा क्यों हुआ सर? ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि जब आप किसी ऑर्गेनाइजेशन में जाइएगा तो आपको काम करने के लिए जो मिलेगा वो सबसे ज्यादा आपको एमएस एक्सेल में ही करना पड़ेगा, चाहे कोई चार्ट बनाना हो, चाहे कोई सैलरी बनाना हो, चाहे कोई डॉक्यूमेंट फॉर्मेंटेशन करना हो, कहाँ करिएगा, इसी एक्सेल में। इसीलिए ये सबसे ज्यादा आपका इंपॉर्टेंट है। और लगभग लगभग आपका बीस मार्क्स जो है ये अकेले कवर करता है।
बारह से लेकर के चौदह मार्क्स आपका एमएस वर्ड, और फिर ये बच गया आपका पांच से छह मार्क्स ये भी लेता है। तो इसके मतलब सर आप पहले एमएस ऑफिस पढ़ाइएगा क्या? तो नहीं, पहले एमएस ऑफिस नहीं पढ़ाएंगे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जब तक आपको बेसिक कंप्यूटर नहीं आएगा, सिस्टम सॉफ्टवेयर नहीं पता रहेगा, तब तक आप एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कैसे चलाना सीखिएगा। ये आपका एमएस ऑफिस क्या है? तो ये आपका एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है। तो पहले कंप्यूटर चलाना सिखाइए सर, उसके बाद आप हमको एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का ज्ञान दीजिएगा तो ज़्यादा अच्छा समझ में आएगा। बिल्कुल आप सही पकड़े, समझ गए बातों को। इसीलिए हम क्या करेंगे, ये दस गो जो आपका टॉपिक है, तो सबसे पहले हम आपको क्या पढ़ाएंगे आपको पता है? सबसे पहले हम आपको पढ़ाएंगे बेसिक कंप्यूटर। जैसे कि आपका कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन क्या होता है, तो इसके अंदर हम लोग पढ़ेंगे सीपीयू पढ़ेंगे, यानी कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट पढ़ेंगे। इनपुट क्या होता है, इनपुट मतलब क्या, जो भी हम कंप्यूटर के अंदर देते हैं वो सब आपका इनपुट है, और जो प्रोसेस होकर के उसके ऊपर डिस्प्ले करता है वो सब क्या है, आपका आउटपुट है, जो कि जो आपका डिजायर होता है। समझ गए? तो इनपुट पढ़ेंगे, आउटपुट पढ़ेंगे। सिस्टम सॉफ्टवेयर, देखिए यहाँ पे पहले सिस्टम सॉफ्टवेयर पढ़ेंगे, तब पढ़ेंगे एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का मतलब क्या, यही है आपका एमएस ऑफिस है। समझ गए बातों को। उसके बाद हम कंप्यूटर लैंग्वेज पढ़ेंगे, मतलब थोड़ा सा जानकारी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि पूरा सी प्लस प्लस पढ़ जाना है, पाइथन जावा ये सब पढ़ जाना है, पूरा का पूरा नहीं पढ़ना है। इसमें हमें थोड़ा थोड़ा पढ़ना है, जो इंपॉर्टेंट फैक्चुअल चीज है ये विशेष हम एमएस ऑफिस पे जोर लगाएंगे। समझ गए। उसके बाद लैंग्वेज के बाद जैसे कंपाइलर हो गया, असेंबलर हो गया, तो कंपाइलर का काम क्या होता है, जो भी हम सोर्स कोड देते हैं, मतलब सोर्स कोड में जो लिखते हैं ना, प्रोग्रामिंग करते हैं, उसको ऑब्जेक्ट कोड में कर देना एक ही साथ पूरा को, वही हमारा क्या होता है, कंपाइलर होता है। समझ गए। इसमें एक इंटरप्रेटर भी आता है जो लाइन बाय लाइन को कन्वर्ट करता है। ये सब कुछ ईच एंड एवरीथिंग हम आपको क्लास में क्लियर करा देंगे, एग्जाम में जाकर धुआं धुआं कर दीजिएगा। समझ गए। देखिए अगला आपका क्या है, यहाँ पे असेंबलर हो गया, इसका काम क्या होता है, असेंबली भाषा को मशीन भाषा में करना, यानी कि बाइनरी लैंग्वेज में, जिसको कौन समझ सके, तो कंप्यूटर समझ सके, जिसको आप क्या बोलते हैं, जीरो और वन के फॉर्मेट में, इसको आप बाइनरी बोलिए या मशीन लैंग्वेज बोलिए, दोनों बात आपका बराबर है मेरे भाई। ठीक है, चलिए तो उसके बाद इसके मतलब सर आप पहले हमें ये पढ़ाइएगा बेसिक कंप्यूटर, उसके बाद ऑपरेटिंग सिस्टम, और उसके बाद देखिए उसके बाद डायरेक्ट कहाँ आएंगे, तो दसवां नंबर टॉपिक जो आपका इंटरनेट जो है इसके बारे में, इंटरनेट क्या होता है, इंट्रानेट क्या होता है, एक्स्ट्रानेट क्या होता है, आईपी एड्रेस आपका क्या होता है, जैसे कि आई आईपीवी फोर क्या होता है, आईपीवी सिक्स क्या होता है, ये सब आपका आईपी एड्रेस है इंटरनेट का, सीधे क्वेश्चन आता है यहाँ से, ये सब हम आपको पढ़ाएंगे। और इसके बाद जब ये तीनों टॉपिक खत्म हो जाएगा तो इसमें जितना भी अब सात टॉपिक बचा है, ये आपका एमएस आपका ऑफिस का है, किसका है, एमएस ऑफिस का, समझ गए। जिस एमएस ऑफिस में हम सबसे पहले क्या पढ़ेंगे तो वर्ड पढ़ेंगे, जो आप यहां से शुरू हो जाएगा, देख लीजिए यहाँ पे वर्ड प्रोसेसिंग होगा तीसरे नंबर पे, चौथे नंबर पे फॉर्मेंटे यानी कि, अ, डॉक्यूमेंटेशन हो गया, और पांचवें नंबर पे आपका मेल मर्ज। एक ही बार मेल मर्ज खोलेंगे प्रैक्टिकल में और आपको सबके सब कुछ समझा देंगे, समझ गए। उसके बाद आपका आ जाएगा यहां से आपका एमएस एक्सेल हो जाएगा। क्या हो जाएगा आपका एमएस एक्सेल, जैसे कि स्प्रेडशीट के बारे में, वर्ड शीट के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम फार्मूला के बारे में पढ़ेंगे, और उसके बाद जैसे कि आप पीपीटी कैसे बनाते हैं, उसमें स्लाइड क्या होता है, व्यू क्या होता है, ये सब के बारे में पढ़ेंगे। तो इस कोर्स को डिजाइन हम खुद करेंगे कि आपको कैसे देना है। तो सबसे पहले बेसिक पूरा, उसके बाद घुसेंगे कहाँ, एमएस ऑफिस में। जब एक बार एमएस ऑफिस में एंट्री कर जाएंगे तो लगभग लगभग ये एक महीना चलेगा। और आप 60 नंबर है ना, आप बोलिएगा कि सर 30 की बात क्यों कर रहे हैं, आप 50 प्लस की बात करिए, हम इतना लेकर के आएंगे। अब बिल्कुल लेकर के आइएगा, लेकिन पहले ध्यान से आपको अच्छे से पढ़ना पड़ेगा। तो अगर अभी आपको एक जॉब का जरूरत है मेरे भाई, तो आप जरूर जुड़िए, ठीक है, और अपना उम्मीद एकदम बरकरार रखिए और निश्चित रूप से आपको जॉब लगेगा, क्योंकि इसमें क्या है, बहुत ज़्यादा संभावना है। और सीट की चिंता बिल्कुल नहीं करिए, मिनिमम आप सिर्फ क्वालिफाई भी कर जाते हैं तभी भी जॉब लगने का पूरा जो है इसमें संभावना रहता है। अगर जितना अच्छा मार्क्स आ जाएगा तो, तो और बेहतर है ना कि आपको प्रेफरेंस पहले मिल जाएगा। इसी के लिए हम क्या लाए हैं आपके लिए, तो ये बैच लाए हैं। अगर आपको अच्छा लगता है तो जरूर जुड़िए, हम अपना पूरा प्रयास करेंगे, पूरा एफर्ट डालेंगे। अगर आप भी मेरे साथ अपना पूरा एफर्ट डालना चाहते हैं तो जुड़िए हमसे और अपने सिलेक्शन के लिए श्योर हो जाइए, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं और मिलते हैं क्लास में। वहां पे आप देखिए कि हम कैसे पढ़ाते हैं, कैसे आपको कंटेंट देंगे और कैसे आपको समझ में आएगा एक एक बात, ये आपको पता चल जाएगा जब क्लास में मेरे साथ जुड़िएगा तब। या तो अभी तक आप नहीं देखे मेरा कोई दूसरा क्लास कंप्यूटर का तो देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा, समझ गए। तो मिलते हैं फिर क्लास, ठीक है। ओके, थैंक्स फॉर वॉचिंग।